आज हम बात करेंगे रिवाज लेके त्यों धर्द सील से एक ऐसे इंसान के बारे में जिसने पहले तो कई साल देश की सीवा में बिता दिया फिर देश सीवा करने के बाद समाज सीवा में लग जी हाँ वो कोई और नहीं बलकि रिटायर कमांडो अरुन गौतम जी है हम आपको बता दें कि कुछ नेताओं की राजनीती की हवस ने इन जैसे समाज सेवी को आज जेल में बंद करके रखा जा रहा है और तो और कमांडो अरुन गौतम के उपर देश द्रो का आरूप भी लगाया गया है कि इन कारणों से लगाया गया है यह बात अभी तक स्वस्ट नहीं हो सकी इस बात का पता लगाने हमारी टीम दखखबरदार न्यूज जा पहुँची तियों धर तहसी नमस्कार मैं मेरा पांडे और आप देख रहे हैं दखबरदार न्यूज जहां पर हमारे टीम ने पूरी छान बेंगी कमांडो पे जैसे इतनी सारी धाराएं लेकरा सुका के तहत उनको जेल में डाला गया तो ये सब चीजें किस हद तक जायज है या ना जायज देखिए मैं अपनी राय के साथ साथ जो छेतर की राय है छेतर के लोगों का जो समर्थन है उनके साथ तो समर्थन होने का कारण ये था कि वो लोगों की सेवा कर रहे है लोगों के लिए वो काम कर रहे थे और छेतर को वो मजबूत बनाना चाह रहे थे कमांडो देखिये समार सेवी के कमांडो के बारे में कोई इसमें गफलत बाजी रही है कमांडो सच्चे आजमी है गरीबों की मदद करते हैं अभी एक महिला बेमार हो गई थी डाक्टरी में थी उसको पैसा नहीं था दबा कराई उसके पास खुन नहीं था कमांडो साहब को पता भई मालूम हुआ जाकर उसको अपना खुन दिये हैं यतनी जानकारी हमको है तो कमांडो साहब पता ये गरा थे किसा ही है ये तो गरीबों के लिए मदद कर रहे हैं ना जी मैने सुना है जो हमारे पूल कमांडो की है तो उनके उपर देश द्रोगा आरोप लगाया ग जिससे ये निसकर्स निकलता है कि उनके उपर लगाया गया देश द्रोगा आरोप निंदनी है बे बुनियाद है उन्हीं फसाया जारा है हम आपको बता दें कि कमांडो अरुन गौतम ने समाज सीवा में कई कारे कर चुके हैं जैसे कि उन्होंने कई गरीब लड़कियों क साधी अपने दम पर करवाया और दो और उन्होंने अब भी आठ दस गरीब और निसहाय बच्चों को खूद लिया है जिसके लिखाई पढ़ाई से लेकर सारे जिम्मदारियां खुद के लिए हुए हम आपको बता दें कि घटना की सुरुआत एक गाउं चिला से भी जहां के लिए गाउवालों के अनुशार बिजली विभाग के अधिकारियों द्वारा पैसे एठे जा रहे हैं जिसका विरूद गाउवालों के कहने पर कमांडो जीने किया तभी वहां पर बिजली विभाग के कर्मचारियों और कमांडो अरुन गौतम की जड़ब होगी आगे क घटना इस महिला के द्वारा सुनिये कि क्या जो उनके सामने थे और उनका साथी पीछे से आया उनको एक फिसा उठाके मार दे उनको भारी चोट लगई वो गिर गए खुण से लत्पत हो गए वह भाग करके जब पब्लिक टुटी तो वह अंदर चले गए इसके बाद कौन मतलब वो विजरी भाग के अधिकारी वो खु दखबरदार नियोज के गाउं गाउं जाकर लोगों से बात की जहां पर ये सब यही बात की कमांडो अरुन गौतम के साथ बहुत गलत हुआ है उन्हें फसाया जा रहा है वो गरीबों और असहायों के मसीहत हैं दखबरदार नियोज के टीम कमांडो अरुन गौतम के घर जाकर उनके बेटे और पत्नी से पुछता ज़के जहां पता चला कि MP पुलिस और UP पुलिस ने बिना किसी चितावने के घर में घुसकर तोड़ फोड़ किया बच्चों को धमकाया CCTV का CVR बॉक्स भी तोड़ा दर पुलिस ने कमांडो अरुन गौतम को अफमानित तरीके से जबर्चस्ती ले गए आप स्वैम सुनिए पुलिस कमांडो अरुन गौतम के घर पर क्या पहले हम लोगों को नहीं पता था कि पुलिस आई हुई हम लोग उस समय पढ़ रहे थे अंदर दुनोंने धमकी दी कि हम तुम्हारा गेट तोड़ देंगे लेकिन फिर भी हम लोगों ने नहीं खोला तो इन्होंने सबसे पहले हमारा जो हॉल को गेट है उसको तोड़ा और उसके बाद अंदर गुज गए थे घर के और फिर बाद में हमारा जो CCTV कैमरे का DVR सेट अप है उसको भी तोड़ के ले जिसके बाद जो भी रिकॉर्डिंग थी पहले कि वो हमारे पास है और उसके बाद की नहीं है हमारे पास जिसके बाद दख़बरदार टीम ने पुलीस के अनुभागे अधिकारे त्यों धर्दी हुई जहां पर अनुभागे अधिकारी ने क्या कहा आप खुद ही सुल और इनके द्वारा जो जेई के साथ मारपीट की गई एमपीवी के उसमें परकण पंजीबदी किया गया और इनकी तलास कर रही थी पुलिस और पुलिस ने जब इनकी तलास किया तो इनकी ग्रिफदारी इनके नेनी इस्थित आवास से हुई जब इनकी गिरिपदारी हुई उस समय यूपी पुलिस भी अपने साथ में थी और यूपी पुलिस ने जब इनको देखा तो उनने बताया कि हमारे यहां का यह बेक्ती हिस्टी सीटर है उत्तर प्रदेश में भी इनके खिलाब कई अपराद पंजीबत है तब उनसे रिकार् करद दिया तो उन्हों वहां इनकी हिस्टी सीट भी खुली हुई है और हिस्टी सीट उस भेक्ति की खुलती है जो लगातारात्तन अपराद ही होता है और गंबीर अपराद कठित करता रहता है किसी तरह से वह अपने अपरादिक कारियों से बाज नहीं आता है तो चुकि उत्तर प्रदेश में भी इनके खिलाब लूट के प्रयास के, 420 के, मारपीट के, सासकी करमचारियों के साथ, मारपीट और कारमे बाधा के अपराद कई पंजीवत थे, मद्ध प्रदेश में थे, ये अंतर राजी प्रवित्ति के अपरादी होने के कारण, इनके खिलाब फि लोगों के चहेते थे, इनके लिए काम करते थे देखिए कमांडो अरुन गौतम के प्रती, लोगों के क्या भावनाय हैं, क्या उमीद हैं और क्या प्यार हैं अलग-अलग गाओं के लोगों ने भी कमांडो अरुन गौतम के उपर लगे हुई दीज रोगे आरोप को भी बुनिया ठारा रहे हैं। यह परिशान हो रहा है उसका घर परिशान हो रहा है। किले में प्रावार सहित उसके द्वारा कहीं भी लड़की जेन खानी की गई हो कहीं भी 450 जो लगी है धारा कहीं भी ड़कैती किया गया हो हाँ यतना जरूर कोँगा निश्चित दोर पर गर समास्यनियों को परिसान किया जाएगा तो जो 36 गड़ में नक्सलाइट पैदा हो कमांडो अरुन कौतम की बारे में आप क्या सोचते हैं अपनी राय कमेंट वोक्स में चरूर बने रहें अबरदार नियोज के साथ धन्यवाद कमांडो देखिए समाज सेवी के कमांडो के बारे में कोई इसमे गफलत बाजी रही है, कमांडो सचे आदमी है गरीबों की मदद करते हैं अभी एक महीला बिमार हो गए थी डॉक्टरि में थी उसको पैसा नहीं था दबा कराएं कि उसके पास खून नहीं था तो कमांडो साहब को पता भई ये मालू हुआ तो सोये में जाकर को उसको अपना खुन दिये है एतनी जानकारी हमको है कि कमांडो साहब पता ये गरा थे कि सही है ये तो गरीबों के लिए मदद कर रहे हैं न